असलाम आलेकमे व्यूंट मैंने में इस जाफरान साजित मैंत वह जाफरान के स्प्रेट फार्म गना आप सब वेलकम करता हूं अगर आप लोग इस चैनल पे नए है तो पाइड इसको लाइक सब्सक्राइब और ज्यादर से ज्यादर शेयर करें आज की इस वीडियो में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं इंपोर्टेंट शार्ट सीजीज अफ लेक्चर पॉर लीनियर अलजेब्रा इसका जो कोर्स कोड है वो MTH501 है आप देख सकते हैं सबसे पहले हम टेबल आप कंटेंट्स तो देख रहे हैं टेबल आप कंटेंट्स में टोटल 45 लेक्चर जो लिखे हुए हैं और आज की इस वीडियो में हम जो लेक्चर नमर वन है इसकी बात करेंगी लेक्चर नमर वन में इंटोडेक्शन एंड ओवर्व्यू आप लीनियर अलजेब्रा की बारे में काफ़ी टिस्केशन है आज तो यह इतना इंपोर्टन नहीं है क्योंकि हमने शौर्ट सीरीज अफ लेक्चर स्टार्ट की है तो इस लेक्चर को भी इसमें शामल करना लाजमी नब तो स्टार्ट करते हैं लेक्चर नमर वन lecture number one में है क्योंकि हमने introduction and overview की बात करनी है तो सबसे पहले algebra की तो history है उसकी तो इसी बात कर लेते है algebra का जो name है basically ये एक Muslim scientist Muhammad ibn Musa Al-Qwazmi के नाम पे रखा गया उसको respect देने के लिए algebra का नाम रखा गया क्योंकि Muhammad ibn Musa Al-Qwazmi ने 9th century में एक बहुत important book लिखी थी जिसका जो नाम है वह है the science of reduction and cancellation इस book के अंदर उसने equations को solve करने के लिए बहुत सारे जो है नो वो rules दिये ओके algebra basically mathematics की ऐसी ब्रांच है जिसमे mathematical statements को use दिया जाता है in order to describe relationships between things that vary over time मतलब उन चीजों को जो है वो उन चीजों को describe करने के लिए mathematical statements को use किया जाता है जो time के लिहांस से चेर होगी बाकि यह चीजों फड़ लिजे करते हैं important नहीं है उसके बाद यहाँ पर algebra की definition भी है एक definition ये वाली है और एक ये वाली भी है algebra is a part of mathematics in which unknown quantities are found with the help of relations between the unknown and known algebra basically mathematics की ऐसी ब्रांच है जिसमें हम unknown quantities को find करते हैं कैसे find करते हैं with the help of relation between the unknown and known okay next हमारे पास algebraic terms है algebraic terms क्या होती हैं the basic unit of an algebraic expression is a term जो algebraic expression होती है उसको जो basic unit of a term होती है क्योंके बहुत सरी terms मिलके एक expression बनाती है okay in general a term is either a product of a number and with one are more variables तो देखें यहां पर हमारे पास 4x दिखा हुए है यह जो 4x है यह एक algebraic expression है जीके simple सा एक algebraic expression है और इसमें हमारे पास दो terms में वो multiply हो रही है एक हमारे पास x पर जो की variable है जो के change हो सकता है और एक हमारे पास constant है तो यह हमारे पास यहां पर 4 और x हुए है यह इलादा लादा एक दर में इन दोनों को हमने multiply किया है एप हमारे पास एक algebraic expression बन गया next हमारे पास study of algebra है study of algebra को आप एक नज़र देखने चीएगा इसमें as such ऐसी कोई चीज नहीं है जो कि आपके paper point of view के लिहार से important हो उसके बाद हमारे पास algebraic expression जो कि मैंने आपको पहले भी बता दी है algebraic expression में हमारे पास यहां पे example में एक expression given है आप देख सेकते हैं 8x square plus 9x minus 1 यह basically different terms है जिनको हमने multiply किया और add किया या subtract किया तो एक algebraic expression बन गिया है algebraic expression की यहां पे definition भी हम देख पने पे an expression is a collection of numbers variables and positive sign और negative sign जो कि basic arithmetic operation होते हैं mathematics की that must make mathematical and logical behavior तो यहां पर आप देख सकते हैं 8x square यह 8 भी एक इलादा टर्म है 9x square भी एक इलादा टर्म दोनों को हमने multiply किया तो फूरी एक नई टर्म बन गिया उसके बाद 9x एक इलादा टर्म है 1 भी एक इलादा टर्म है इन तीनों को हमने add subtract किया तो हमारे पास यहां पे एक पुरा mathematical expression बन गिया चीक है इसको हम algebraic expression बोलते हैं इस तरह कि बहुत सरी मैं यहां पे दिख सकता हूँ इस तरह से 9x cube प्लस 100x यह भी एक आप मारे पास algebraic expression है इस तरह कि बहुत सरी आप जो हम दिख सकते हैं अच्छा उसके बाद वाट इस linear algebra linear algebra है क्या बिसके लिए one of the most important problems in mathematics is that of solving systems of linear equations mathematics के अंदर एक बहुत बड़ा जो problem होता है वो क्या होता है कि linear system of linear equations को कैसे solve करना है so linear algebra के अंदर बहुत सरी techniques है जिनको हमने study करना है जिसकी मतलब से आप system of linear equations को solve कर सकते हैं इसको मैंने highlight कर दिया इसको आप एक नजब देख रीचेएगा अच्छा थेन हमारे पास application of linear algebra है कि linear algebra कहाँ कहाँ अपलाए होता है कौन-कौन सी field में अपलाए होता है ये computer graphics में भी अपलाए हो सकते है ठीक है उसके बाद electronics में chemistry, biology, differential equations, economics, business, psychology, engineering ये बहुत सारी fields यहां पे mention है इसको आप एक नजब देख रीचेएगा इन सारी fields में in fact cryptographic यहां पे mention है cryptographic बहुत important field mathematics की इसमें भी ये use होती है आप इन सब को एक नजब देख रीचेएगा operational research, linear programming, graph theory, game theory इन सारों को आप एक नजब देख रीचेएगा इसमें बहुत सारी problems होते हैं जिसमें आप system of linear equations को solve करते हैं तो यहां पर एक नजब देख रीचेएगा शायद आपको कुछी important मिल जाएगा वैसे as such इसमें important है नहीं क्योंकि हमने आगे बहुत सारी techniques पढ़ नहीं जहांसे आपके paper में questions आएंगे कि हमारे पास कुछ objectives हैं जैसे कि एक objective यह है कि हम system of homogeneous and non homogeneous system को solve करते हैं तो अब बहुत सारे और भी दिखिए हैं इसको मैंने highlight कर दिया आप एक नजब देख रीचेएगा then हमारे पास यहां पे course segments हमारे पास given है कि इस linear algebra के course में कौन-कौन से segments है सबसे पहले linear equations की बाद होगी काफी detail के साथ उसके बाद matrix algebra के बारे में description होगी determinants, vector spaces, eigen values and eigen vectors और उसके बाद orthogonal sets यह हमारे पास 6 sets है 6 segments हैं जिनको हमने discuss करने detail के साथ इस MTH 501 की course उसके बाद course objectives after you know after studying MTH 501 हमारे पास यह objective नहीं कर लेंगे इसको भी आप एक नजब देख रीचेएगा modern नहीं है वैसे उसके बाद हमारे पास यहां पे 6 different books है in handouts के साथ-साथ आप इन books से भी help ले सकते हैं different writers की यह books है इसको भी आप एक नजब देख रीचेएगा then हमारे पास यहां पे schedule and assessments इसमें total 45 lectures हैं और पहले दो जो lectures है वो introductory है और इसमें जो बाकी lectures है वो पहले दो lectures पे base करते हैं next हमारे पास यहां पे आपकी assignments के बारे में लिखा हुग है total 8 assignments हो गया थी तो अमीद करता हूँ कि आपको इस पहले introductory lecture में चीज़ें को understand हो गी है as much इसमें कोई important चीज नहीं थी एक कुछ की algebra की definition थी उसके बाद application of linear algebra तो इस चीज़े आप एक मिजब देख रीचेएगा अमीद करता हूँ कि आपको यह lectures समझाएगे मेरे जो upcoming lectures होंगे उसमें हम इन detail चीज़ों को discuss करेंगे Thank you so much for watching